दोस्तों, पहलवान Ballu murder केस में रोजाना नए नए खुलासे होते हुए नजर आए हैं, तो बताते हैं इस बारे में पूरी जानकारी, वीडियो को एंड तक जरूर देखना। दोस्तों, फरीदाबाद में मंगलवार को Ballu murder केस के बाद दिल्ली में बड़ी गैंगवार होने की आशंका जताई जा रही है। इस कांड के पीछे पैसे के लेन देन, कोर्ट में गवाही न देना और गैंग को बदलने की वजह बताई जा रही है। साथ ही बताया जा रहा है कि इस हत्याकांड में Lawrence Bishnoi के करीबी Kapil sangwan का हाथ होने की भी आशंका है। इस वक्त Kapil sangwan अमेरिका में रहकर वहीं से ही नेटवर्क चला रहा है। दोस्तों, Ballu पहलवान Lawrence Bishnoi के करीबी Kapil sangwan का खास गुर्गा था, लेकिन बाद में इसकी नजदीकियां गैंगस्टर मंजीत महाल से बढ़ गई थी। इसके बाद उसने नंदू को पैसे देना भी बंद कर दिया था। शायद इसीलिए ही वह नंदू और उसकी गैंग के लोगों के निशाने पर आ गया था। दोस्तों, पुलिस द्वारा बताया जा रहा है कि साल 2014 में Kapil sangwan के जीजा सुनील डॉक्टर की मंजीत महाल ने बल्लू के ऑफिस में हत्या करवाई थी। उस वक्त बल्लू भी वहां मौजूद था और एकमात्र गवाह बल्लू ही था और इसीलिए ही बल्लू को कोर्ट में गवाह देनी थी और वो कोर्ट में गवाही देने से इनकार कर रहा था और गवाही देने से पीछे हट रहा था, क्योंकि बल्लू मंजीत महाल के खिलाफ गवाही देना नहीं चाहता था। इसीलिए ही नंदू उससे काफी दिनों से नाराज चल रहा था। दरअसल दोस्तों, बल्लू पहलवान आज से करीब 8 महीने पहले जेल से लौटकर आया था। इस बीच आशंका है कि उसकी मुलाकात गैंगस्टर मंजीत महाल से हुई होगी। जेल से आने के बाद दिल्ली पुलिस ने उसे 2 साल के लिए तड़ीपार कर दिया था, लेकिन अभी भी वह मंजीत महाल गिरोह के संपर्क में था। इस बात की जानकारी नंदू गिरोह के लोगों को थी, इसीलिए ही उसका मर्डर कर दिया गया। दोस्तों, पुलिस द्वारा बताया गया है कि जिस प्रकार दोनों शूटर्स ने हत्या की है, उसी से अंदाजा लगाया जा सकता है कि वो शूटर्स बल्लू की काफी दिनों से अच्छी तरह से रेकी कर रहे थे। साथ ही ये भी बताया जा रहा है कि जिस वक्त उसे मारा गया उस वक्त उसका घर से ही पीछा किया गया होगा, इसीलिए ही दोनों शूटर्स ने मौका पाकर उस पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर उसकी हत्या कर दी एंड इसके बाद दोनों शूटर मौके से फरार हो गए। इस पूरे घटनाक्रम के बाद पुलिस अब दोनों शूटर्स को तलाशने में लगी हुई है। साथ ही बताया जा रहा है कि पुलिस नंदू गिरोह और मंजीत महाल गिरोह से भी पूछताछ करने की तैयारियां कर रही है। तो दोस्तों, आप क्या सोचते हैं इस पूरे घटनाक्रम को लेकर? comment सेक्शन में अपनी राय जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।